नमस्कार, प्रभासाक्षी देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। बात क्रिकेट की करेंगे और कल विश्व को नया चैंपियन मिल जाएगा, यानी क्रिकेट के लिए एक तरीके से नया विश्व कप जो होगा वो किसी नए देश के पास जाएगा। इंग्लैंड और न्यूजीलैंड इससे पहले कभी विश्व कप नहीं जीता है, इसीलिए हम लगातार ये बातें कह रहे हैं कि कल विश्व को एक नया चैंपियन मिलेगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर कल के मुकाबले में किसका पलड़ा भारी होगा? तो जाहिर सी बात है हम सबके जहन में यही होगा कि इंग्लैंड का पलड़ा कहीं ना कहीं भारी रहेगा। लेकिन ऐसा क्यों? इसलिए कि इंग्लैंड सबसे पहले तो होम कंडीशंस में खेल रहे हैं, इसके अलावा लॉर्ड्स पे कहीं ना कहीं इंग्लैंड ज़्यादा फेवर वाली कंट्री रहेगी। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरीके से पिछले दो विश्व कप को देखा जाए, यानी 2011 और 2015, तो दोनों ही बार जो मेज़बान टीम रही है उसी ने विश्व कप जीता है, इसलिए इंग्लैंड की दावेदारी जो है वो बढ़ जा रही है। जहाँ तक जो खिलाड़ियों की एक तरीके से समीकरण की बात कर लेते हैं तो खिलाड़ियों के भी परफॉर्मेंस के आधार पर देखा जाए तो वेस्ट जो न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं उनके तुलना में इंग्लैंड के जो खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस रही है वो बेहतर रही है। न्यूजीलैंड सिर्फ और सिर्फ उनकी बल्लेबाजी अगर देखा जाए तो वो केन विलियमसन जो कि कप्तान है उनके इर्द गिर्द घूमती रही है। एक आध पारी में जाहिर सी बात है रॉस टेलर ने अच्छा खेला है। गेंदबाजी न्यूजीलैंड की अगर बात करें तो जो फर्गुसन है उनके आसपास ही गेंदबाजी घूमती रही है। बोल्ट और जो सेनेटर जैसे खिलाड़ी हैं वो साथ देते रहे हैं। इंग्लैंड के लिए मजबूत पक्ष ये है कि उनके जो बल्लेबाज हैं, खास करके चार बल्लेबाज Eoin Morgan, Joe Root, Jonny Bairstow और जेसन रॉय, ये चार ऐसे बल्लेबाज हैं जिनको आउट करना न्यूजीलैंड के लिए सबसे बड़ी चुनौती होगी। अगर टॉस न्यूजीलैंड या इंग्लैंड दोनों में से कोई भी टीम जीते, पहले बल्लेबाजी करना ही ज़्यादा बेहतर समझेगी। इंग्लैंड के पास वो गेंदबाज नहीं है उस तरीके के, इंग्लैंड के पास गेंदबाजों के पास जो पेश है उस तरीके के नहीं है जैसे कि न्यूजीलैंड के गेंदबाजों के पास है, लेकिन वेरिएशंस इंग्लैंड के गेंदबाजों के पास ज़्यादा हो, चाहे वो मार्क वुड हो, चाहे क्रिस वोक्स हो, प्लंकेट हो या फिर स्टोक्स हो। इसके अलावा राशिद अली की भी जो गेंद है, फिरकी है, वो भी हम देख सकते हैं। कल विश्व विजेता एक नया होगा, लेकिन साथ ही साथ भारतीय क्रिकेट टीम पर भी कई सवाल लगातार उठ रहे हैं। इन सवालों के बीच में जो सबसे ज़्यादा चर्चा है वो महेंद्र सिंह धोनी के ऊपर भी लगातार जारी है। महेंद्र सिंह धोनी क्या क्रिकेट से संन्यास ले लेंगे? महेंद्र सिंह धोनी क्या वेस्ट इंडीज़ के दौरे पर जाएंगे या फिर महेंद्र सिंह धोनी संन्यास के बाद किसी राजनीतिक पार्टी को ज्वाइन करेंगे? इस पर तमाम चर्चे गर्म हुए हैं।
लेकिन महेंद्र सिंह धोनी के समर्थन में कई पूर्व वरिष्ठ खिलाड़ी आगे हैं। एडम गिलक्रिस्ट हो, स्टीव वॉ ने तो इतना तक कह दिया कि भारत महेंद्र सिंह धोनी के बगैर एक मैच भी नहीं जीत सकता है। तो अपने आप में ये समझा जा सकता है कि महेंद्र सिंह धोनी की जो पॉपुलैरिटी है और विश्वसनीयता है वो कितनी है। कई राजनेता भी महेंद्र सिंह धोनी के समर्थन में है, वो लगातार ये कह रहे हैं कि महेंद्र सिंह धोनी इस टीम की रीढ़ है। अब देखना दिलचस्प होगा कि महेंद्र सिंह धोनी आखिर क्या करते हैं, क्योंकि उनकी उम्र सैंतीस साल है। अब जो अगली खबर है उसकी भी हम बात कर लेते हैं। खबर ये है कि भारतीय टीम जब इंडिया वापस आ जाएगी तो टीम के जो कोच हैं और कप्तान हैं उनसे हार के बारे में पूछा जाएगा। सबसे ज़्यादा जो सवाल चर्चा में है कि जो सवाल पूछा जाएगा वो ये है कि सात नंबर पर फाइनल सेमीफाइनल में धोनी को क्यों भेजा गया। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि खिलाड़ी जो हैं वो आपस में कोच को लेकर बटे हुए हैं। कुछ खिलाड़ियों का ये मानना है कि जो अरुण भगत और रवि शास्त्री की जोड़ी है वो बेहतर नहीं है। संजय बांगर को लेकर भी कयास लगातार जारी है क्योंकि उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो बढ़ाया नहीं गया। ऐसे में बीसीसीआई की तरफ से इशारा दे दिया गया है कि शायद संजय बांगर की छुट्टी हो सकती है और इनका फ्लॉप होना इसलिए भी बताया जा रहा है कि वो नंबर चार पाँच के बल्लेबाज को अब तक नहीं ढूंढ पाए हैं। तो ये तमाम बातें हैं जो चर्चा में हैं। अब देखना ये होगा कि आखिर किस तरीके से टीम इंडिया आगे बढ़ती है। एक बात और आपको बतानी ज़रूरी है, ये है कि कल एबी डिविलियर्स ने जो ये खबरें थी कि उन्होंने टीम से जुड़ने की बात की थी विश्व कप से पहले और शर्त भी रखा था, उससे उन्होंने इनकार कर दिया है। इसके उन्होंने कहा है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था। उसके बाद विराट कोहली उनके बचाव में आ गए, उन्होंने विराट कोहली ने उनको ईमानदार खिलाड़ी भी करार दिया है। तो फिलहाल ये थे क्रिकेट की खबरें। कल आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।